जो जो भी समाज से आती है जो घपड़ाद होने का काम करती है उनको MLC बनाते हैं हम तो चाहते हैं कि रेप्रेजेंटिशन जो हर एक समाज का रेप्रेजेंटिशन आखिर OBC और अथी पिछुडों को अलपसर्खिकों को इस पे आरक्षिन करते हैं कि मोदी जी काप मास्टर स्ट्रोक मानते हैं क्या है यह महिला अलप्षन लाए गया है आप तो इसका समर्थन रहे थे लेकिन फिर भी आपने बताए कि बहुता इस प्रक्षिया है यह कब लागू होगा कानू आप लोगों से जानना चाहते कि यह कानू जो है लागू कब जवाब है जो कानून लागूहीं नहीं होगा उसका मतलब क्या है हम तो 33 फीसिदी नहीं हम तो चाहते हैं 50 फीसिदी महिलाओं का रेक्षिन करते हैं लेकिन कम से कम उसमें OBC महिला जो वंचित सोशित समाज की जो महिलाएं हैं जो अलपसंख्यक महिलाएं उनका भी तो पा मुन्नी रजक जो धोबी समाज से आती हैं जो कपड़ा दोने का काम करती हैं उनको MLC बनाते हैं तो हम तो चाहते हैं कि रेप्रेजेंटेशन जो है हर एक समाज का रेप्रेजेंटेशन आखिर OBC और अती पिछुडों को अलपसंख्यकों को इसमें आरक्षिन क्यों नहीं यह तो सवाल और आप लोग हम तो पहले भी कहते हैं कि OBC जो समाज है जो पिछड़ा जो समाज है वो लड़ाकु समाज है अगर अधिकार नहीं दीजेगा तो इंट से इंट बजा देगा और अपना अधिकार लेकर के रहेगा तो अगर कोई गलत फैमी में है कोई अगर कि इसी को बंदवा वोट के नजरिये से अपना समस्ता है कि भाई यह हमारा वोटर बन जाएगा हिंदू-मुसल्मान के नाम पे धर्म के नाम पे तो यह चलने वाला नहीं है जहां भी जागरुक समाज भी है और लड़ाकु समाज भी है और अपने अधिकार को जानता भी है लेना भी जानता है तो कोई गलत फाहिए